हम एक और चैप्टर को शुरू करेंगे और खत्म करेंगे। थ्योरेटिकल चैप्टर है, नाम है इसका financial policy and corporate strategy. ICAI के स्टडी मटेरियल का दोस्तों ये है सबसे पहला चैप्टर जो हम सबसे आखिरी में पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये एक भयंकर बोरिंग सा चैप्टर है। मतलब इस चैप्टर को आप पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इसको इतना शानदार सिलेबस जिसमें पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पढ़ते हैं, फॉरेक्स पढ़ाते हो आप, डेरिवेटिव्स पढ़ाते हो, स्वैप्स पढ़ाते हो, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स, ऑप्शंस, ये सारी चीजें आप पढ़ाते हो और उसके बाद इस चैप्टर की क्या जरूरत है। नाम क्या है दोस्तों इसका? Financial policy and corporate strategy. It is a purely theoretical chapter. इससे आप फोर मार्क्स का क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो, राइट। दोस्तों यहां पर ये डायग्राम्स ही मुझे कुछ कुछ चीजें समझ में आ रही है। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस को सरवाइव करने के लिए आपको यहां पर एक चेस के प्लेयर की तरह सोचना पड़ता है कि अब मेरा अगला मूव क्या होगा, तो कॉम्पिटिटर का अगला मूव क्या होगा, तो फिर मेरा उसका अगला मूव क्या होगा, तो उसका उसका अगला मूव क्या होगा, तो मेरा मूव क्या होगा, राइट। एक चेस का प्लेयर भी अच्छा चेस का प्लेयर तभी बनता है जब वो आगे की तीन से चार चाल पहले ही अपने दिमाग में सोच पाए, राइट। तो यहां पर दोस्तों हम इस चैप्टर में समझते हैं integration of corporate strategy with your financial strategy. हाँ जी, इस चैप्टर का मुझे आप लर्निंग ऑब्जेक्टिव रिपीट करें, integration of corporate strategy with financial strategy. क्योंकि आपको बिजनेस में सफल होने के लिए दो चीजें चाहिए, एक तो दिमाग चाहिए, दूसरा पैसा चाहिए। जो अंबानी जी के पास दोनों हैं, उनके पास दिमाग भी, उनके पास स्ट्रेटेजी भी और उनके पास फाइनेंशियल पावर भी, राइट। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी होती है जिनके पास पैसा तो है बट अभी उसको लगाए कहां, उसको स्ट्रेटजी कैसी करें वो उनको नहीं मालूम। कुछ होती है ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिनके पास स्ट्रेटेजी तो है लेकिन जेब खाली, तो अब हम हमारी स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट आखिर कैसे करें। Take case of Vodafone Idea, they have the strategy in place because they are running organization in so many countries, they have a strategy but they do not have financial backing. So to be successful you have to have both financial policy as well as क्या, दो चीजें, फाइनेंशियल पॉलिसी भी चाहिए और कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी भी चाहिए। दोस्तों अपने सब्जेक्ट का नाम क्या है? स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। यानी अपने सब्जेक्ट के अंदर तीन कंपोनेंट्स हैं, एक है स्ट्रेटजी, दूसरा है फाइनेंस और तीसरा है मैनेजमेंट। मुकेश अंबानी जी ने जब रिलायंस जियो लगाया तो सबसे पहली चीज क्या आई? स्ट्रेटजी। उन्होंने बोला कि ये एक ऐसा बिजनेस है जो कि फ्यूचर में हमेशा ही रहेगा, because लोगों को कम्युनिकेट करना ही करना है। अब लैंडलाइन बिजनेस पूरा खत्म हो चुका है, राइट। मैं ऑयल एंड गैस कंपनी चला रहा हूं, यानी लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा कर तो मैं कम्युनिकेट कर ही रहा हूं। उनकी गाड़ी में जो पेट्रोल डल रहा है ऑयल एंड गैस, वो मैं पेट्रो वो मैं ऑयल रिफाइनरी से कर ही रहा हूं, लेकिन कैसे लोग वहीं रुके और मैं उनके बीच में कम्युनिकेशन करवा दूं, that was the philosophy of Reliance Jio, right. तो दे हैड अ स्ट्रेटेजी कि हमें अल्टीमेटली कम्युनिकेशन करना है। अभी हम क्या कर रहे हैं, व्हीकल टू व्हीकल का कम्युनिकेशन करवा पा रहे हैं, अब हम लोगों का वहीं के वहीं कनेक्शन करवा देंगे, कम्युनिकेशन करवा देंगे with Reliance Jio. So they had strategy.
लेकिन आपको पता है टेलीकॉम बिजनेस को क्रिएट करने के लिए सिर्फ स्ट्रेटेजी नहीं, आपको फाइनेंशियल पावर की भी जरूरत होती है, बिकॉज इनिशियली आपको बहुत बड़ा पैसा पहले लगाना पड़ता है और फिर उसके बाद में उसके रिटर्न शुरू होते हैं। ही इन्वेस्टेड 2 लाख करोड़, 2 लाख करोड़, 2 लाख करोड़। अभी की तारीख में ऐसा कोई बिजनेसमैन इंडिया में नहीं है जो एक सिंगल बिजनेस में 2 लाख करोड़ रुपए लगाने का कलेजा रखे। तो दूसरी चीज क्या है? फाइनेंशियल पावर आपकी होनी चाहिए। तीसरी चीज, आपके दिमाग में स्ट्रेटेजी भी है, you are the top leader of the company, आपके दिमाग में स्ट्रेटेजी भी है, आपके पास फाइनेंशियल बैकिंग भी है, लेकिन you need to have right people in place, यानी आपकी मैनेजमेंट टीम बहुत प्रॉपर होनी चाहिए। एक इंसान अपने दो बिजनेस नहीं संभाल सकता है छोटे छोटे, अगर उसके दो बिजनेस भी चल रहे हैं तो दो पर वो ध्यान नहीं दे सकता। और आप अंबानी जी के बिजनेसेस की कल्पनाएं कर पा रहे हो कि कितने सारे बिजनेसेस हैं और वो इतने सारे बिजनेस कैसे हैंडल कर पा रहे हैं with the help of right management team. He doesn't have to you know engage into each and every business decision. उन्होंने सही लोगों को जगह पर रख रखा है, अब वो लोग मैनेज करें उसे, राइट। तो दोस्तों इसीलिए हमारे सब्जेक्ट का नाम है स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, जिससे तीन चीजें निकलकर आती हैं। All businesses need to have the following three fundamental essentials to be successful. पहला क्या? स्ट्रेटेजी होना माँगता है। दूसरा क्या? फाइनेंशियल रिसोर्स भी होना माँगता है। देखो जैसे फॉर एग्जांपल काफी सारे लोगों के दिमाग में आइडिया रहता स्टार्टअप का कि ऐसा करना चाहिए, बट the problem है इसकी जेब खाली, अभी उसको एग्जीक्यूट कैसे करें। उसके बाद you alone can not handle each and everything, you need to have right people, so you need to have right management team and processes, right. तो strategic financial management is simply strategy plus finance plus management, ठीक है। ओके दोस्तों, स्ट्रेटेजी का क्या मीनिंग होता मुझे नहीं लगता CA Final के बच्चे को भी समझाना पड़ेगा what is strategy. Strategy short term होती है, लॉन्ग टर्म होती है? हम्म, लॉन्ग टर्म होती है, राइट। सो स्ट्रेटेजी क्या होती है? Long term direction and scope of an organisation, right. और स्ट्रेटेजी के थ्रू आप क्या अचीव करते हो? कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, अपने कॉम्पिटिटर से एक लेवल ऊपर जाना। तो स्ट्रेटेजी एक लॉन्ग टर्म डायरेक्शन होती है to achieve competitive advantage, right. अब कॉम्पिटिटिव एडवांटेज अचीव आज की तारीख में एक सिंगल रिसोर्सेस से नहीं होती, मल्टीपल रिसोर्सेस का आपको बेस्ट यूटिलाइजेशन करना पड़ता है। थिंक ऑफ अ डॉक्टर, एक डॉक्टर है जो कि बहुत अच्छा डॉक्टर है, उसका डायग्नोसिस बहुत अच्छा है, but he doesn't have latest technology, उसके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट्स नहीं है, तो उसका डायग्नोसिस कहीं ना कहीं पर कमजोर पड़ जाएगा, राइट। साथ ही साथ अब वो डॉक्टर की अपनी एक लिमिट होती है टाइम की, तो उसके पास सही लोग भी होने चाहिए। सो, आपको सक्सेसफुल होने के लिए बहुत सारे रिसोर्सेस का कॉन्फ़िगरेशन करेक्ट करना पड़ेगा। Is that clear? जैसे कि अगर मैं पढ़ाता फॉर एग्जांपल अच्छा हूं बट मेरी किताबें अच्छी नहीं है, तो आप बोलोगे यार सर बोलते अच्छा है, बाकी ये लिखे हुए इनके किताब में बहुत सारी मिस्टेक्स है, सारी प्रॉब्लम्स है, राइट। ओके, तो क्या होता है कि किसी भी चीज को सक्सेसफुल बनाने के लिए आपको बहुत सारे रिसोर्सेस का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, राइट। तो यहां पर हम स्ट्रेटेजी में क्या करते हैं, through the configuration of Through the configuration of resources. आज का दोस्तों जो एनवायरनमेंट है वो कांस्टेंट है, स्टेबल है, चेंजिंग एनवायरनमेंट है, चेंजिंग एनवायरनमेंट है, राइट। और इन सारी चीजों से आप क्या अचीव करते हो? Fulfilment of stakeholders aspirations and expectations की जो लोगों से मैंने रिसोर्सेज इकट्ठे करे फाइनेंशियल में, उनकी उम्मीदों पर खरा उतर पाऊं, right. This is called as strategy, right. Okay, अब दोस्तों एसएफएम के आखिर फंक्शंस क्या हैं? What are the functions of strategic financial management? Okay, तो आप एक काम कीजिए, आप अपने आप को ऐसा अज्यूम कीजिए कि आपकी जॉब लग गई रिलायंस इंडस्ट्रीज में, और रिलायंस इंडस्ट्रीज में जब जियो का प्रोजेक्ट आया था, रिलायंस जियो का प्रोजेक्ट आया था, तब आप उस टीम में थे। आपके क्या-क्या फंक्शंस हुए होंगे उस वक्त? स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, आपके क्या-क्या फंक्शंस हुए होंगे उस वक्त, या अगर आप आज भी हैं तो आपके क्या फंक्शंस होंगे? अंबानी जी क्या एक्सपेक्ट करेंगे आपसे अगर आप वहां के सीएफओ हैं, चीफ फाइनेंस ऑफिसर, आपसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे? नई नई अपॉर्चुनिटीज ढूंढ कर लाओ। अच्छा, नई अपॉर्चुनिटीज आए दिन आती रहती, गवर्नमेंट अपनी पॉलिसीज चेंज करती रहती, कभी वो लोग इलेक्ट्रिक कार्स को बढ़ावा देते हैं, कभी वो हाइड्रोजन कार्स को बढ़ावा देते हैं, कभी कोई नई इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी लेकर आते हैं। आपने क्या करना है? कंटिन्यूअली सर्च करना है फॉर द बेस्ट अपॉर्चुनिटीज। और जब आप जितना अर्ली मूवर एडवांटेज ले लोगे उतना आप कंपटीशन से आगे रहोगे, क्योंकि आपने वो अपॉर्चुनिटी ग्रैब नहीं करी, कॉम्पिटिटर ग्रैब कर जाएगा। हाँ जी, तो सबसे पहली चीज एक फाइनेंशियल मैनेजर का क्या रहता है, उसने अपॉर्चुनिटीज देखनी पड़ती कि कहां पर मैं अपना प्रोजेक्ट लगाऊं, किस बिजनेस में मैं जाऊं। अच्छा, अपॉर्चुनिटीज एक आधी मिलती है, डेली अपॉर्चुनिटीज मिलती है, डेली अपॉर्चुनिटीज, डेली बिजनेस है, इतना बड़ा इंडिया है, राइट, आपके पास अपॉर्चुनिटीज तो बहुत सारी आएंगी। लेकिन अब दूसरी खूबी जो, अ, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट यानी एक फाइनेंशियल मैनेजर को होनी चाहिए, वो है कि इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज मुझे कौन सी राइट अपॉर्चुनिटी उसका सिलेक्शन उसने करते आना चाहिए। कर लिया सिलेक्शन उस अपॉर्चुनिटी का, ओके। ये हम कैसे करते हैं? बाय कैपिटल बजटिंग डिसीजंस। यार जैसे चार प्रोजेक्ट हमारे सामने, तुम कौन सा प्रोजेक्ट करते हैं जिसमें हमारा एनपीवी सबसे ज्यादा हो, तो उसके लिए पहले चार प्रोजेक्ट सर्च करने पड़ेंगे, उनका इवैल्यूएशन करना पड़ेगा। चलो हमने एक प्रोजेक्ट फाइनलाइज कर लिया कि project number three best and best project है, इसे करना है। Now the third thing is कि अब इसे करने के लिए हमें इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ेगा, और इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए हमें पैसा रेज करना पड़ेगा। दोस्तों क्या पैसा हम सारा का सारा इक्विटी से लगाएंगे, सारा डेट से लगाएंगे, या there has to be some optimum mix? Optimum mix, यहां पर ऑप्टिमम मिक्स क्या है वो मुझे समझाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए आपको। एक चैप्टर था सीए इंटरमीडिएट में कैपिटल स्ट्रक्चर थ्योरीज, जो बताता था कि अगर आपने बहुत ज्यादा पैसा डेट से ले लिया तो there is a risk of default. हालांकि डेट की कॉस्ट बहुत कम होती but there is a risk of default. लेकिन अगर आपने बहुत कम डेट ले लिया तो रिस्क ऑफ डिफॉल्ट तो कम हो जाएगी, लेकिन इक्विटी को फिर आपको ज्यादा रिटर्न देना पड़ता है, तो आपकी cost of capital, weighted average cost of capital बढ़ जाएगी। तो आपने दोनों एस्पेक्ट को बैलेंस करना पड़ता है कि डेट सस्ता तो मिलता है, उस पर टैक्स एडवांटेज भी होता है, लेकिन उसको एक प्रोपोर्शन तक ही मिक्स करना है। ओके, तो तीन स्टेप जो कि स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजर करता है वो ही continually looks for the opportunities, selection of the opportunities and then optimum mix of फाइनेंसेस, राइट। फिर दोस्तों इसके बाद जब आपने वो प्रोजेक्ट शुरू कर दिया है ना, अब आ, अब आप ग्राउंड रियलिटी पर आ गए। अब आपने वो प्रोजेक्ट शुरू कर दिया, सपोज आपने रिलायंस जियो का प्रोजेक्ट सिलेक्ट करा और उसके लिए आपने फंड्स भी अरेंज कर दिए, अब हुआ प्रोजेक्ट शुरू, राइट। फाइनेंशियल मैनेजर का काम यहाँ पर खत्म नहीं होता है कि अब प्रोजेक्ट का श्री गणेश हो गया, अब चलो अब प्रोजेक्ट सही सही हो जाएगा। उसे सही बनाने के लिए you have to have proper internal controls in place. कहीं ऐसा तो नहीं कहीं फाइनेंशियल लीकेज हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि एम्प्लॉय खर्चा कर रहा है, सपोज करो दो लाख का और बिल लगा रहा है दो लाख पचास हजार का, राइट। तो फाइनेंशियल लीकेजेस आपको कंट्रोल करने पड़ते हैं अपने एम्प्लॉयज के साइड से, अपने परचेसर, अपने सप्लायर के साइड से कि कहीं हम चीज़ें ज़्यादा में तो नहीं खरीद रहे, अपने कस्टमर के साइड से कि कहीं हमने गलत कस्टमर्स को तो क्रेडिट एक्सटेंड नहीं कर दिया, राइट। ये सारे क्या होते हैं, इंटरनल कंट्रोल्स, राइट। और इसके बाद जब आपका प्रोजेक्ट इंस्टॉल हो जाए और सही सही चलने लगे तो आपका उसका हर रेगुलर इंटरवल पर एनालिसिस करना पड़ेगा कि क्या मेरा प्रोजेक्ट सही डायरेक्शन में जा रहा है। जैसे रिलायंस जियो, हमारा जो इन्वेस्टमेंट है उस पर कितना रिटर्न बन रहा है, क्या हमारे नंबर ऑफ कस्टमर्स इंक्रीज हो रहे हैं, रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, एंड सो ऑन, राइट। इन सब के पीछे रीजन क्या होता है कि जब आप अपने पुराने डिसीजंस का जब आप एनालिसिस करते हो तो वो एनालिसिस एक्चुअली आपको फ्यूचर डिसीजंस लेने में हेल्प करता है कि यार वो हमारा एक्सपीरियंस ना इस सेक्टर में खराब रहा या इस सोर्स से हमने फंड रेज करा, इसमें ये रिस्क आ गई, तो नेक्स्ट टाइम ये चीज ध्यान रखना, राइट। दोस्तों फंक्शंस ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो सकता है आपको आ जाए, चार मार्क का क्वेश्चन बताएँगे मुझे क्या क्या है यहाँ पर फंक्शंस। सबसे पहला क्या है, कंटीन्यूअल सर्च। किसकी सर्च करोगे? For best investment opportunities. दूसरा क्या करोगे, जब आप सर्च करोगे तो आपको दस अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उसमें से आपको एक अपॉर्चुनिटी जो बेस्ट एंड बेस्ट है वो सिलेक्ट करनी। सिलेक्ट कर ली, उसके बाद उसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, उसके लिए इंसान क्या करेगा, ऑप्टिमल मिक्स ऑफ फंड्स। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जब भी प्रोजेक्ट का श्री गणेश हुआ उसके बाद आपको internal control should be in place, और उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, एनालिसिस ऑफ रिजल्ट्स, ताकि आपके जो फ्यूचर डिसीजंस हो वो आपके और बेहतर बनते चले जाएँ। Is that clear? Okay, हाँ जी, ये देखो यहाँ पर फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन आया था। What are the key decisions falling within the scope of financial strategy? Financial strategy के अंदर कौन-कौन से की डिसीजंस आते हैं, तो मैं आपको समझाता हूं कौन-कौन से की डिसीजंस आते हैं आपकी बैलेंस शीट से रिलेटेड। एक काम, एक बात बताओ यार, फाइनेंशियल मैनेजर का अल्टीमेटली काम तो बैलेंस शीट ही है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी होता तो balance sheet he, inflow of funds and outflow of funds. Okay, तो दो, दो तरह के डिसीजन तो आपको यही लेने हैं। एक तो कौन से फाइनेंसिंग डिसीजन, समझते हो क्या फाइनेंसिंग डिसीजंस का मीनिंग, कि कहाँ से पैसा रेज करें, क्या इंडिया से ही पैसा रेज करें या फॉरेन से करें। फॉरेन से सस्ता तो मिल रहा है लेकिन करेंसी की भी रिस्क है। इंडिया में भी इक्विटी से रेज करें, डेट से रेज करें, बैंक से रेज करें या फिर कमर्शियल पेपर से रेज करें, लॉन्ग टर्म रेज करें या फिर शॉर्ट टर्म रेज करें। So so there are so many fund raising avenues available. तो पहला डिसीजन जो कि एक फाइनेंस मैनेजर को लेना पड़ता है वो कौन सा होता है, फाइनेंसिंग डिसीजन। हो गया फाइनेंसिंग। फिर उसके बाद क्या, अरे बोलो फटाफट, CA Final आखिरी चैप्टर। हाँ, <coughs> इन्वेस्टमेंट डिसीजन, पैसा आ गया, अभी क्या करना पड़ेगा, उसको ठिकाने लगाना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट डिसीजन।
आपने जो इन्वेस्टमेंट्स किए अब आपको उस पर रिटर्न्स मिलेंगे। हम्म, बोलो CA Final रिटर्न्स मिलेंगे, यस। क्या आपको ये सोचना पड़ेगा कि ब्याज कितना दूं या वो तो सब प्री कमिटेड होता है कि कितना इंटरेस्ट प्री कमिटेड, लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर्स को कितना दूं ये गेंद अभी भी आपके पाले में, आपको डिसाइड करना है कि क्या मैं इनको फुल डिविडेंड दे दूं, नहीं नहीं मेरे पास तो फर्दर अपॉर्चुनिटीज और वहां पैसा लगाना ज्यादा सही, तो आखिर फिर मैं कितना डिविडेंड दूं, क्योंकि मैंने नहीं दिया डिविडेंड तो कुछ शेयर होल्डर्स नाराज हो जाएंगे कि यार ये कंपनी तो कुछ रिटर्न नहीं दे रही। So third kind of decision is dividend decisions. Is that clear? क्या ये तीन तरह के डिसीजंस आपको समझ में आए? बोलो ओके। एक और चौथा तरह का डिसीजन होता है which is called as portfolio decisions. Please यहाँ पोर्टफोलियो का वो मतलब नहीं जो आप सोच रहे हो। अभी जैसे ही मैंने पोर्टफोलियो बोला आपके दिमाग में क्या आ गया? पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ये वो नहीं। यहाँ पर बिजनेसेस का पोर्टफोलियो, अंबानी जी के पास कितने सारे बिजनेसेस का पोर्टफोलियो है, टेलीकॉम बिजनेस है उनके पोर्टफोलियो में, रिटेल बिजनेस है उनके पोर्टफोलियो में, ऑयल एंड गैस भी उनके पोर्टफोलियो में, यस। तो अब वो जब कोई सा भी नया वेंचर करेंगे, नए बिजनेस में जाएंगे, तो उस बिजनेस के रिस्क और रिवॉर्ड वो स्टैंड अलोन नहीं देखेंगे, ओवरऑल पोर्टफोलियो की टर्म्स में देखेंगे। Is that clear? जैसे हम भी जब नया शेयर खरीदते हैं तो उसका इंडिविजुअल रिस्क रिटर्न नहीं देखते, उसका पोर्टफोलियो में लेवल पर क्या इंपैक्ट आएगा, रिस्क पर क्या इंपैक्ट आएगा, रिटर्न्स पर, वो देखते हैं। तो वैसे ही जब आपके मल्टीपल बिजनेसेस होते हैं तो नया बिजनेस ऐड करते वक्त आपको उसका पोर्टफोलियो लेवल पर इंपैक्ट देखना पड़ता है। हाँ जी, तो कौन कौन से चार डिसीजंस हो गए? फाइनेंसिंग, इन्वेस्टमेंट, डिविडेंड और पोर्टफोलियो डिसीजंस। ओके, अब इसके बाद दोस्तों अब हम तीन टुकड़ों में अपने डिस्कशन को बांट करें, जिसमें सबसे पहला क्या होगा? स्ट्रेटेजी, यानी स्ट्रेटेजिक, ठीक है। अरे एसएफएम यार ये एक्चुअली पहला चैप्टर है, राइट? हाँ, पर मैं आपको पहले दिन ये पढ़ाता था, आप बोलते अच्छा ये पढ़ना है क्या? ओके, तो सबसे पहला है स्ट्रेटेजी, है ना। दूसरा मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा? फाइनेंशियल। और तीसरा मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं आगे जाकर? मैनेजमेंट, राइट। वो मैनेजमेंट यहां पर आपको इंटरफेस मिलेगा विद फाइनेंशियल पॉलिसी और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। चलो समझाते हैं एक एक करके आपको। ये इसमें चार चार नंबर के क्वेश्चन पूछ लेते हैं यार, इससे तो अच्छा कोई प्रैक्टिकल पूछ ले भी, ये क्या। ओके, फिर भी दोस्त strategy at different hierarchy levels. मुझे नहीं लगता CA Final के स्टूडेंट को बताने की जरूरत है कि बिजनेसेस में हायरार्की होती है, बिजनेसेस में हायरार्की होती है। मेनली तीन, तीन लेवल ऑफ हायरार्कीज यहां पर होती है। सबसे पहले तो होता है स्ट्रेटेजिक लेवल। रिलायंस इंडस्ट्रीज में स्ट्रेटेजिक लेवल पर कौन आएंगे? अंबानी जी। उनके जो वो टॉप नॉच, uh, की पीपल है, की मैनेजरियल पीपल, राइट, वो आएंगे, राइट। फिर उसके बाद सेकंड लेवल पर आते हैं मिडिल लेवल पीपल, राइट, और थर्ड पर आते हैं ऑपरेशनल लेवल पीपल। हाँ, सबसे पहले मिडिल लेवल की बात करते हैं।
मिडिल लेवल को हम कहते हैं बिजनेस यूनिट लेवल। क्या बोलते हैं? बिजनेस यूनिट लेवल, है ना। यानी कि दोस्तों जब आप रिलायंस का कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड तो यहां पर मिलेगा, लेकिन उसके बाद उसके वेरियस बिजनेसेस मिलेंगे आपको। एक मिलेगा टेलीकॉम बिजनेस जिसके अपने एक सेपरेट इंचार्ज होंगे, जो कि उस डिसीजन, उस बिजनेस से रिलेटेड फंड रेज कहाँ करना है, कहाँ डिप्लॉय करना है, उसके लिए वो अपने आप में इंडिपेंडेंट होंगे। एक है उनका रिटेल बिजनेस जो अपने डिसीजन खुद लेता है। अब उनको कौन सी फ्रेंचाइजी एक्वायर करनी है, उनको कैंपा कोला एक्वायर करना है, ये वहां वाले सोचेंगे, ये ऊपर लेवल तक बात नहीं जाएगी, right. <coughs> Oil and gas, Russia से ऑयल सस्ते में मिल रहा है, खरीदना नहीं खरीदना, ये डिसीजन कौन लेंगे, ये लोग लेते हैं। तो तीन लेवल्स ऑफ हायरार्की होते हैं। सबसे पहला ये होता है स्ट्रेटेजिक लेवल, कॉर्पोरेट लेवल। हम्म, ये क्या हुआ? कॉर्पोरेट लेवल, राइट। फिर ये जो होता है ये क्या कहलाता है? बिजनेस यूनिट लेवल, जो कि एक इंडिविजुअल बिजनेस यूनिट को मैनेज कर रहा है, जो अपने आप में इंडिपेंडेंटली आइडेंटिफाइबल है। ये एक और हो गया बिजनेस यूनिट लेवल, ओके। और बिजनेस यूनिट लेवल के बाद नीचे आता है ऑपरेशनल लेवल, या फिर हम इसे फंक्शनल लेवल भी कह सकते हैं। फंक्शनल लेवल का मीनिंग क्या है कि टेलीकॉम जो बिजनेस यूनिट है उसके अंदर भी तो काफी सारे फंक्शंस हैं, काफी सारे फंक्शंस यानी नई आई फाइव जी टेक्नोलॉजी, तो फाइव जी टेक्नोलॉजी पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना, ये वहां का एक फंक्शन हो गया। दूसरा हो गया मार्केटिंग का फंक्शन, तीसरा हो गया फाइनेंस का फंक्शन, एक हो गया ह्यूमन रिसोर्सेज का function and so on, right. तो कॉर्पोरेट लेवल पर तीन लेवल्स ऑफ हायरार्की आपको समझ में आई। सबसे पहला क्या? कॉर्पोरेट लेवल हायरार्की जो सबसे ऊपर होती है, राइट। दूसरी क्या होती है? बिजनेस यूनिट लेवल, यानी जो इंडिविजुअल आपके पोर्टफोलियो ऑफ बिजनेसेस है ना, उसके बिजनेसेस। और तीसरा क्या है यहाँ पर? फंक्शनल लेवल, राइट। तीनों लेवल्स पर दोस्तों स्ट्रेटेजीज फॉर्म की जाती, तीनों लेवल पर स्ट्रेटेजीज फॉर्म की जाती। आप जानते हैं कॉर्पोरेट लेवल पर क्या स्ट्रेटेजी फॉर्म होती है, किससे रिलेटेड स्ट्रेटेजी फॉर्म होती है? रिगार्डिंग सिलेक्शन ऑफ बिजनेसेस, कि आखिर हमने कौन कौन से बिजनेस में जाना चाहिए, राइट, ओके। और फिर उसमें वो लोग क्या करते हैं? Development and coordination of that portfolio of businesses, यानी कि टेलीकॉम और रिटेल के बीच में क्या किसी तरीके से कोऑर्डिनेशन बिठाया जा सकता है। तो कॉर्पोरेट लेवल ने सोचा एक काम करो, जितने भी सारे हमारे टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी को वाउचर्स दो, उन सभी को गिफ्ट कूपन्स दो। जैसे जैसे ही वो बंदा सब्सक्राइब करे हमारे 899 के प्लान के लिए, तो उसको रिलायंस जियो का एक फिफ्टी रुपीज, हंड्रेड रुपीज ऑफ का कूपन दे दो। तो ये क्या हो गया? Development and coordination of that portfolio of business. या फिर टेलीकॉम बिजनेस को भी फाइव जी का पेमेंट करना और रिटेल के पास सरप्लस कैश रखा हुआ है तो इधर से उधर शिफ्ट करवा दो। ये कहां पर आ गया? कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी पर आ गया, जो मुंबई के हेड ऑफिस में होता है। इसके बाद नीचे आ जाओ, कहां पर आते हैं? Business unit level. Business unit level में सबसे पहले बिजनेस यूनिट का मीनिंग बताइए कि हम बिजनेस यूनिट किसे कहेंगे। वो जो इंडिपेंडेंटली अपने आप को मैनेज कर सकता हो, राइट, यानी उसकी अपनी सेपरेट लायबिलिटीज हो, उसकी अपनी सेपरेट एसेट्स हो, उसके अपने सेपरेट सप्लायर्स हो, उसके अपने सेपरेट कस्टमर्स हो, right. So business unit level may be any profit centre, hmm, That can be planned कैसा? Independently from other business units और कॉर्पोरेशन, राइट। अब आप जानते हो जो बिजनेस यूनिट लेवल है उस पर क्या स्ट्रेटेजीज होती होगी, रिलायंस जियो बैठकर क्या स्ट्रेटेजी सोचता होगा, रिलायंस रिटेल बैठकर क्या स्ट्रेटेजी सोचता होगा, आप सोच पा रहे हो? जियो सोचता होगा कि एयरटेल फाइव जी कब ला रहा है, वोडाफोन आइडिया की बैंड और कैसे बजाय उनको और फाइनेंशियली वीक कैसे करें, ये कहां पर काम चल रहा है? बिजनेस यूनिट लेवल पर, क्योंकि वो अपने अपने कॉम्पिटिटर्स से लड़ रहे हैं। अच्छा, रिलायंस रिटेल बैठकर क्या सोचता होगा कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट इनको कैसे बैठाएं, डीमार्ट को कैसे कॉम्पीट करें, ये सब कौन सोचता है? रिलायंस रिटेल। ये कौन, ये कहां पर हो गए काम? बिजनेस यूनिट लेवल हायरार्की पर हो गए, यानी वो अपने आप के बिजनेस को कैसे ऊपर लेकर आए as compare to the competitors, ठीक है। तो यहां पर वो लोग क्या करते हैं, they aspire to sustain a competitive advantage for the products and services that are produced, ठीक है। चलो इसके बाद कौन लोग आ गए? Functional level. फंक्शनल लेवल में मैंने आपको कौन कौन से फंक्शनल, जितने भी सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं? फंक्शनल लेवल। देखिए दोस्तों कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं, research and development, operations department, manufacturing, marketing, finance, HR and so on, right. इनकी कोई इज्जत नहीं है, बहुत इज्जत है, क्योंकि ये फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी डेवलप करते हैं। यानी कि अगर बिजनेस यूनिट लेवल पर ये आइडेंटिफाई हुआ कि रिलायंस जियो को एयरटेल से ऊपर निकलना है तो हमें फाइव जी में फर्स्ट मूवर एडवांटेज चाहिए, तो उसके लिए वो किसको कांटेक्ट करेंगे? फंक्शनल लेवल को, कि अब आप ऐसी कुछ रिसर्च करो कि हमारा जो फाइव जी है वो सबसे फास्टेस्ट स्पीड दे, चाहे कैसा भी मोबाइल फोन हो, राइट, कस्टमर्स के पास। तो ये कहां पर काम आ जाता है? फंक्शनल लेवल हायरार्की पर काम आ जाता है, राइट। क्या जब कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजीज बनती होगी तो फंक्शनल वालों का इनपुट नहीं लिया जाता होगा, या फंक्शनल से इनपुट जाता है बिजनेस पर और बिजनेस से जाता है कॉर्पोरेट पर? यस, कि कस्टमर्स का क्या फीडबैक आ रहा है। सपोज करो कि रिलायंस जियो में कस्टमर का फीडबैक आ रहा है कि नेटवर्क बहुत ज्यादा ड्रॉप हो रहा है, फंक्शनल लेवल वाले ये कहाँ कम्युनिकेट करेंगे? बिजनेस। और बिजनेस यूनिट वालों ने किसको बताया? कॉर्पोरेट। उन्होंने कहा क्या प्रॉब्लम है, तो उन्होंने बोला कि जो हमारे इक्विपमेंट्स है वो आउटडेट हो चुके हैं, जिसकी वजह से वो उतना लोड नहीं ले पा रहे और बार बार नेटवर्क ड्रॉप होता है। कॉर्पोरेट लेवल वाला क्या करेगा? फंड्स की अवेलेबिलिटी करवाएगा। बिजनेस यूनिट वाला वापस से research and development department, operations department को ये फंड्स अवेलेबल करवाएगा, राइट। ओके दोस्तों, तो अभी तक आपने और मैंने क्या पढ़ लिया? सबसे पहले तो हमने देखा कि एक बिजनेस को सर्वाइव होने के लिए तीन चीजें चाहिए, स्ट्रेटेजी चाहिए, फाइनेंस चाहिए और मैनेजमेंट चाहिए। एक तो क्लियर कट स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, वो देखा था ना फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस में, वो अ क्लियर स्ट्रेटेजी, दूसरा फाइनेंशियल रिसोर्सेज और तीसरा राइट मैनेजमेंट टीम आपके पास होनी चाहिए, that is SFM, right. फिर दोस्तों उसके बाद हमने यहाँ पर स्ट्रेटेजी का मीनिंग समझा था कि स्ट्रेटेजी क्या होता है। स्ट्रेटेजी शॉर्ट टर्म होती है, लॉन्ग टर्म होती है। Strategy long term in nature होती है, राइट, ताकि आप कंपटीशन को एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर पाएं और अपने शेयर होल्डर्स की, इन्वेस्टर्स की एक्सपेक्टेशंस को पूरा कर पाएं। ओके, इसके बाद दोस्तों हम आए यहाँ पर फाइनेंशियल, नहीं, इसके बाद हमने यहाँ पर पढ़ा कि जब स्ट्रेटेजी होती है, अभी स्ट्रेटेजी पर ही चल रहे हैं कि यहाँ पर तीन लेवल्स पर स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेट होती है। एक कौन से लेवल पर?
कॉर्पोरेट लेवल पर, दूसरा कौन से लेवल पर? बिजनेस यूनिट लेवल, और तीसरा हो गया फंक्शनल लेवल, राइट। फिर दोस्तों अब हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? Financial planning. Now that is very easy. Suppose करो कि आपकी जॉब लग गई और आपका पैकेज चल रहा है बारह लाख रुपए साल का, नहीं एक लाख रुपए महीने का अपना पैकेज चल रहा है, बीस तीस हजार रुपए कट पिट जाते हैं, सत्तर अस्सी हजार रुपए एक महीने के अपने बैंक अकाउंट में क्रेडिट होते हैं। क्या आपको फाइनेंशियल प्लानिंग की जरूरत पड़ेगी? जी हाँ। क्यों पड़ेगी? क्योंकि आपके कुछ गोल्स होंगे। आपका क्या गोल होगा कि यार मुंबई में अगर मैं जॉब कर रहा हूँ और मुझे परमानेंटली सेटल होना है, या मैं पुणे में जॉब कर रहा हूँ और मुझे परमानेंटली सेटल होना है, बताइए क्या क्या गोल्स होंगे? वहां पर एक घर मेरा होना चाहिए, फ्लैट मेरा होना चाहिए, और भी कुछ होंगे आपके फाइनेंशियल गोल्स? मतलब थोड़ा मेरा शेयर मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, थोड़ा मेरा गोल्ड में भी, ये सारे क्या हो गए आपके फाइनेंशियल गोल्स, राइट। या फिर आपके किड्स हैं तो उनकी एजुकेशन के लिए मेरे पास कुछ पैसा उस वक्त के लिए इकट्ठा होना चाहिए, राइट। ये क्या हो गया आपके सारे फाइनेंशियल गोल्स, राइट। तो फाइनेंशियल प्लानिंग का सबसे पहला एलिमेंट पता है क्या है कि आपके गोल्स आखिर क्या है वो आप लिख लो कि मेरा ten years down the line ये गोल है, fifteen years down the line ये गोल है, ओके। अब उसके बाद आप कहाँ हो अभी वो देखो कि मेरे पास क्या-क्या फाइनेंशियल रिसोर्सेज अवेलेबल है। मेरे पास बैंक में रखा हुआ है, सपोज करो कि पंद्रह लाख रुपए मेरे पास बैंक में रखा हुआ है, मेरा ऐसा ऐसा कैश फ्लो आने वाला है, this are the resources available, right. लेकिन आप भी जानते हो कि आज से दस साल बाद का खर्चा आज के पैसों से नहीं निकल सकता, आपको उसको किधर तो भी यूज में लगाना पड़ेगा ताकि वो रिटर्न्स जनरेट करे और आपको गोल अचीव करवाने में मदद करे। So you need financial tools. यहां पर फाइनेंशियल टूल्स का मतलब क्या होता है कि आपके जो रिसोर्सेज हैं उनका बेस्टेस्ट यूटिलाइजेशन आखिर कैसे किया जाए टू रीच your goals. तो आप मुझे बताइए फाइनेंशियल प्लानिंग में तीन कंपोनेंट्स कौन से हो गए? फाइनेंशियल गोल्स जो कि आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो आपके पास अवेलेबल हैं या होने वाले हैं, और तीसरा फाइनेंशियल टूल्स ताकि आप उन रिसोर्सेज का बेस्ट यूटिलाइजेशन करके अपने गोल्स को अचीव कर पाओ। Is that clear? बोलो CA Final. अरे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं यार, what are the three major components of financial planning? तो आपको मेरी ये बात याद आनी चाहिए कि आप मुंबई पुणे में जॉब कर रहे हो, ओके। तो three major components of financial planning में एक हो गया फाइनेंशियल रिसोर्सेज, एक हो गया फाइनेंशियल टूल्स और एक क्या हो गया फाइनेंशियल गोल्स, राइट। कायदे से गोल्स यहां लिखना चाहिए इतनी दूर, हम्म, रिसोर्सेज यहां पे भी होंगे और रास्ते भर भी अवेलेबल होंगे, and there would be some tools हमारे पास जिससे कि हम क्या करेंगे, इन कैश फ्लो से मैक्सिमम रिटर्न्स अचीव कर पाएंगे और अपने गोल को अचीव कर पाएंगे, ओके। ये तो दोस्तों बात हुई किसकी, एक इंडिविजुअल की, लेकिन अब बातें शातें किसकी हो जाए, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की। एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए आखिर फाइनेंशियल प्लानिंग क्या होती है? तो अगर हम रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करें तो उसके लिए फाइनेंशियल प्लानिंग का आखिर क्या मतलब होगा? तो फाइनेंशियल प्लानिंग जब आप करते हो, यानी आप वही रिसोर्सेज का बेस्ट यूटिलाइजेशन करते हो, ओके। तो फाइनेंशियल प्लानिंग के क्या-क्या आउटकम्स आते हैं, फाइनेंशियल प्लानिंग के क्या-क्या आउटकम्स आते हैं, क्या रिजल्ट आते हैं? तो फाइनेंशियल प्लानिंग का सबसे पहला रिजल्ट आता है कि आपको अपने फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हो जाते हैं। Outcomes of financial planning.
अरे जैसे जब आपने खुद के लेवल पर भी फाइनेंशियल प्लानिंग करी तो आपको पता चला ना कि यार मुझे घर खरीदना, अच्छा घर इतने का तो वो बाप रे। तो जब भी आप फाइनेंशियल प्लानिंग करते हो तो उसका क्या आउटकम होता है कि आपको अपने ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हो जाते हैं, राइट। ओके, उसके बाद आपकी फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग हो जाती है। फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग हो जाती है का मतलब है कि उन ऑब्जेक्टिव्स तक पहुँचने के लिए आखिर मुझे क्या-क्या, क्या-क्या एक्शंस लेनी पड़ेगी। जैसे क्या रहते हैं जो बड़े लोग रहते हैं इनके मालूम है क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं कि वर्ल्ड की जो टॉप टेन रिचेस्ट लोगों की लिस्ट है मुझे उसके अंदर आना है, ये हुआ मेरा फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव। अब उसके लिए मेरे पास कितने बिलियन डॉलर्स होने चाहिए, अब वहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये होते हैं financial decision making. Is that clear कि मुझे इस बिजनेस में पैसा लगाना पड़ेगा, ऐसा करना पड़ेगा, सो ओके। अब तीसरी चीज, ये तो हो गए दो चीजें, फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स आपने डिफाइन कर लिए, फाइनेंशियल डिसीजंस ले लिए, लेकिन बिजनेस में आपको हर रेगुलर इंटरवल पर ये इवैल्यूएट करना पड़ता है कि क्या जो मैंने डिसीजंस लिए वो करेक्ट है या नहीं, गलत जा रहे तो क्यों जा रहे हो और उसको वापस से कैसे बैक ऑन ट्रैक कैसे लाया जाए। तो उसके लिए आप डेवलप करते हो financial measures for the evaluation. आप मुझे कुछ एग्जांपल्स बता सकते हो फाइनेंशियल मेजर्स फॉर इवैल्यूएशन के, रेशियोज? हम्म, ओके, जिससे ही तो पता चलेगा कॉर्पोरेट लेवल पर कि क्या हमारी जो स्ट्रेटेजी है, फाइनेंशियल प्लानिंग है, वो करेक्ट डायरेक्शन में जा रही है या नहीं रही। ओके, अब इसके बाद यहाँ पर इसकी डिटेल बताई गई कि आपके फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स क्या होने चाहिए। वो होने चाहिए जो कि कंसिस्टेंट हो आपकी कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी से। आपके जो फाइनेंशियल मेजर्स होने चाहिए वो कैसे होने चाहिए, वो सब डिपेंड करते हैं आपके ऑब्जेक्टिव पर। आपका हाई ग्रोथ का ऑब्जेक्टिव है तो आपके फाइनेंशियल मेजर्स अलग होंगे। आपका ऑब्जेक्टिव हाई ग्रोथ नहीं, स्टेबिलिटी, कंजर्वेटिज्म आपका ऑब्जेक्टिव है कि मेरी कैपिटल सेफ होनी चाहिए, तो आपके फाइनेंशियल मेजर्स पर रिटर्न्स पर कम फोकस करेंगे और रिस्क पर ज्यादा पर फोकस करेंगे, राइट। चलिए दोस्तों, अब इसके बाद है हम यहाँ पर इंटीग्रेशन करवा रहे हैं स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल का, किसके साथ? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के साथ, राइट। ये इंटरफेस का मीनिंग होता है कैसे कनेक्शन बैठ रहा है। इंटरफेस का मीनिंग क्या होता है? कैसे कनेक्शन बैठ रहा है। अब यहाँ पर जो कनेक्शन बिठाया है एक्चुअली फाइनेंस का किसके साथ बैठाया? मैनेजमेंट के साथ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का कनेक्शन बिठाया। अब इस कनेक्शन के अंदर वापस से चीजें रिपीट हो रही है। Sources of finance and capital structure are the most important dimensions of a strategic plan. Sources of finance and capital structure. क्या सोर्सेस ऑफ फाइनेंस समझाने की जरूरत है? क्या कैपिटल स्ट्रक्चर आप समझते हो? डेट इक्विटी का mix. This are the most important dimension of a strategic plan. Okay, ये हो गया दोस्तों हमारा सबसे पहला डायमेंशन।
हाँ जी, अब दूसरा डायमेंशन ना मुझे आपको बताने की जरूरत है नहीं, आप ही बता दोगे। पहला डायमेंशन लायबिलिटी साइड से आ रहा है, sources of finance and mix, तो दूसरा डायमेंशन किस तरफ से आएगा? इन्वेस्टमेंट साइड से आएगा, यस। तो another important dimension of strategic management and financial policy interface is the, uh, क्या लिखा है, is the investment and fund allocation decisions, right. तो इन्वेस्टमेंट और फंड अलोकेशन के डिसीजंस, ओके, ये आ गया इन्वेस्टमेंट एंड फंड अलोकेशन। अब तीसरा मुझे बताने की जरूरत नहीं, जब आप इन्वेस्टमेंट करोगे, फंड अलोकेट करोगे, वहां से रिटर्न आएगा। रिटर्न को अब आपको कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है शेयर होल्डर्स को, यानी कि जो थर्ड इंटरफेस हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डिविडेंड डिसीजंस। अब यहाँ पर समझा रखा है कि आखिर डिविडेंड डिसीजंस में आपने क्या-क्या सोचना पड़ता है। तो काफी सारी कंपनीज अलग-अलग तरह की डिविडेंड पॉलिसी फॉलो करती है। कुछ companies constant dividend policy follow करती है कि हम तो हर बार इररिस्पेक्टिव ऑफ कि हम कितना कमा रहे बिजनेस है, हम तो हर बार फाइव रुपीज का डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे। कुछ कंपनीज ऐसा करती है कि नहीं, हर बार फाइव रुपीज क्यों, कभी हमने ज्यादा कमाया तो शेयर होल्डर्स को भी ज्यादा रिवॉर्ड करो। तो वो क्या करते हैं, एक मिनिमम डिविडेंड फिक्स कर लेते हैं और बोलते हैं कि फिर अगर हमारी इनकम ज्यादा हुई तो हम टॉप अप दे देंगे, यानी थोड़ा और एडिशनल डिविडेंड दे देंगे, राइट। कुछ कंपनीज अदर वे राउंड जाती है, वो कहती है डिविडेंड पे पहले फोकस मत करो, पहले देखो कि अपने पास अभी फ्यूचर में क्या-क्या प्रोजेक्ट्स पेंडिंग है, उसमें कितना फंड लगने वाला है, पहले उधर लगाओ, फिर जो रेसिडुअल अमाउंट है उसको in the form of dividend distribute कर दो, राइट। ये सारे होते हैं दोस्तों डिविडेंड पॉलिसी से रिलेटेड डिसीजन। हाँ, तो इंटरफेस में आप मुझे बताइए कौन-कौन से थे तीन components, sources of funds and sources of fund में, सोर्सेज ऑफ फंड में दो चीजें थी देखो, so sources of funds and capital structure, है ना। दूसरा आता है investment decisions and funds allocation, और तीसरा आता है कौन से डिविडेंड डिसीजन। ऐसे ही यहां पर उसको भी ले सकते थे, पोर्टफोलियो डिसीजंस को भी ये ले सकते थे, बट यहां पर उन्होंने नहीं लिया, राइट, ओके। अब इसके बाद दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं यहाँ जो लिखा हुआ है वो इन्होंने शुरुआत में कुछ अलग लिखा और उसका जो क्रक्स है वो मिडिल ऑफ द टेक्स्ट में है। क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ। आपने देखा होगा कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ना ग्रो तो बहुत तेजी से कर रही है, लेकिन वो फाइनेंशियली मिसमैनेज्ड हो जाती है। ऑर्गेनाइजेशन ग्रो तो बहुत तेजी से कर रही है लेकिन वो फाइनेंशियली मिसमैनेज्ड हो जाती है, right. Take example of, suppose करो कि बाईजूस नाम की एक कंपनी है जिसने बहुत तेजी से ग्रो करने का प्लान बनाया। तेजी से ग्रो करने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा? मार्केटिंग बहुत जोर शोर से करनी पड़ेगी, एडवर्टीजमेंट कैंपेन चलाने पड़ेंगे, हर मॉल में, हर शॉपिंग मॉल में अपने बंदे खड़े करने पड़ेंगे जो जैसे ही किसी भी व्यक्ति को देख ले बच्चे के साथ तो धीरे से उसको अप्रोच करे और बोले कि आ, हम आपको बाईजूस का प्लान सेल करना चाहते हैं, सो ऑन, राइट। अच्छा, अब इसके लिए उनको कम से कम पाँच दस हजार लोग लगाने पड़ेंगे। इतना बड़ा इंडिया, उनको शहर शहर और गांव गांव अपनी बात पहुंचानी है और इधर शाहरुख खान से भी एडवर्टीजमेंट करवाना है और इधर सारे एडवर्टीजमेंट, सारे टूल्स उनको यूज करने पड़ेंगे if they wish to grow at exponentially higher growth rates.
बट इन सब में पैसे की पंपिंग बहुत तेजी से हो जाएगी। देयर इज अ रिस्क कि अगर कोई एक ऐसा ऑल्टरनेटिव आ जाए जो वही सर्विस प्रोवाइड करे जो बाईजूस प्रोवाइड कर रहा है, बट फ्री ऑफ कॉस्ट। भी आप बाईजूस लेते हो तो आपको सत्तर हजार लाख रुपया उनका डिवाइस का सब्सक्रिप्शन प्लान लेना पड़ता है। किसी व्यक्ति ने क्या करा, उतनी अच्छी चीज नहीं बनाई लेकिन उससे उन्नीसा चीज बना दी, लेकिन उसको फ्री ऑफ कॉस्ट ही अवेलेबल करवा दिया। यानी एक मोबाइल एप्लीकेशन बना दी कि बच्चों कोई बात नहीं, आप चौथी में पढ़ रहे हो, आपको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में दिक्कत है, क्लास फोर्थ पे, पे क्लिक करो, सर्च करो क्रॉस, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यह समझा दिया उसने आपको। नाइन्टी परसेंट बच्चे तो समझ ही जाएंगे, नाइन्टी परसेंट ऑफ द स्टूडेंट्स को एकदम सुपर डुपर प्रोफेसर की जरूरत नहीं, वो थोड़ा सा एवरेज नॉलेज भी ले लेंगे तो खुद से भी कुछ चीजें बना लेंगे। So there is a problem कि जब आप बहुत तेजी से ग्रो होते हो ना तो फाइनेंशियली अनस्टेबल हो सकते हो, आपके बिजनेस मॉडल पर कोई डेंट मार सकता है, राइट। और ऐसे केस में आपने जाल तो बहुत तेजी से फैला लिया, लेकिन इधर फाइनेंशियल बैकिंग आपकी ड्राई अप हो गई, तो अब आपके सर पे सारी लाइबिलिटीज आ गई हैं और इधर रेवेन्यू सफिशिएंट जनरेट नहीं हो पा रहा है, यू बिकम बैंकरप्ट, राइट। तो इसलिए कॉन्सेप्ट है दोस्तों दुनिया में जिसे हम कहते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ रेट। क्या बोलते हैं उसको? Sustainable growth rate. ये सस्टेनेबल ग्रोथ रेट पता है क्या कहता है? ये कहता है कि एक साथ पूरी रोटी मत खाने जाओ, यानी एक साथ पूरी दुनिया को मुट्ठी में करने मत जाओ, ग्रेजुअली आपको ग्रो करना चाहिए, उतना ही उस वक्त आपको पैर पसारना चाहिए जितनी आपकी चादर है। जो आपकी लिमिट्स में है ग्रोथ रेट, बस आपने उतना ही ग्रो करना चाहिए, राइट। तो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट का कॉन्सेप्ट बताता है कि आपको कितना ग्रोथ रेट टारगेट करना चाहिए। क्या बोल रहा हूं मैं? कितना ग्रोथ रेट टारगेट करना चाहिए। Okay, think of Hindustan Unilever Limited, H U L नाम की कंपनी। क्या वो लोग पचास परसेंट का ग्रोथ रेट टारगेट करते हैं क्या? नहीं करते, वो टारगेट ही नहीं करते फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ रेट, राइट। लेकिन वो एक अच्छी कंपनी है, जिसने भी उसमें पैसा लगाया उसको अच्छा खासा रिटर्न मिला है over a period of time, अच्छा खासा शेयर होल्डर्स को उन्होंने रिवॉर्ड किया, यस। और वो कहते हैं कि हमें कोई दो पांच साल बिजनेस में एकदम तेजी से शूट अप नहीं करना है, हमें पचास साल तक और सौ साल तक ऑर्गेनाइजेशन को चलाना है और धीरे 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 हमें ग्रो होते चले जाना है। So we have to work on the concept of sustainable growth rate. किस पर कॉन्सेप्ट पर काम करना है? Sustainable growth rate. Now the question is कि सर मैं दो सौ परसेंट से क्यों नहीं ग्रो कर सकता हूं? अगर मुझे सामने बिजनेस दिख रहा है, मान लो एक कस्टमर है मेरे सामने और कस्टमर आते ही जा रहे हैं, मैं टू हंड्रेड परसेंट पर क्यों ग्रो नहीं कर सकता हूं? मैं आपको रीजन देता हूं कि क्यों आप एक लेवल से ज्यादा ग्रो ही नहीं कर सकते हो। पहले मैं इसका आंसर दे रहा हूं क्यों आप एक लेवल ऑफ ग्रोथ रेट से ज्यादा ग्रो नहीं कर सकते हो, और फिर बताऊंगा अगर आपने फिर भी कोशिश करी खबरदार की इस रेट से ज्यादा ग्रो करने की तो there is a financial risk कि आप बैंकरप्ट हो जाओ। ओके, उसका दोस्तों जो राज छुपा हुआ है वो इस फॉर्मूले के अंदर उसका राज छुपा हुआ है। G is equal to R R into अरे CA final last chapter, R R into R O E, right. यहां पर एक्चुअली ये जो आर ओ ई वाला नंबर है ना, ये अपने सीने में कई राज दफन किए हुए। आर ओ ई, आपने सीए इंटरमीडिएट में डूपॉन्ट मॉडल नाम की कोई चीज शायद सुनी होगी। ओके, बस उसी चीज को मैं यहां पर कर रहा हूं, है ना। रिटर्न ऑन इक्विटी का वैसे फॉर्मूला क्या होता है? रिटर्न ऑन इक्विटी का EAES upon equity share holders fund, EAES upon equity share holders fund ना। ईएईएस को मैं नेट इनकम भी बोल सकता हूं, राइट। तो मैंने यहां पर लिखा नेट प्रॉफिट, ठीक है, और नेट प्रॉफिट को मैंने डिवाइड कर दिया किससे? सेल्स। यहां पर मैंने लिख दिया सेल्स यानी कि टर्नओवर अपॉन में मैंने क्या लिख दिया? एसेट्स। और फिर यहां पर मैंने लिख दिया एसेट्स और अपॉन में मैंने लिख दिया इक्विटी। दोस्तों सेल्स से सेल्स कैंसिल हो जाएगा और एसेट से एसेट कैंसिल हो जाएंगे। फॉर्मूला क्या बना? Net profit upon equity. Net profit को आप ईएईएस पढ़ना, ठीक है। तो ईएईएस अपॉन इक्विटी क्या होता है? आरओई, है ना। ओके, अब आपकी जो ग्रोथ रेट है वो इस फॉर्मूला पर डिपेंड करती है। Yes, now the question is कि आपकी ग्रोथ रेट किन किन चीजों का फंक्शन है, मतलब कौन कौन सी चीजें रोल प्ले कर रही है आपकी ग्रोथ रेट में। आपका net profit margin role play कर रहा है नहीं कर रहा है? यही तो है नेट प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज। तो अगर आपको तेजी से ग्रो करना है तो क्या इंप्रूव होना चाहिए आपका? Net profit margin. तो सर एक काम करते, दस परसेंट मार्जिन पर प्रोडक्ट बेच रहे, पच्चीस परसेंट पे बेचना शुरू कर देते, कर लो कोई बात नहीं। लेकिन जैसे ही आप एकदम से प्रॉफिट मार्जिन बढ़ाओगे तो आपको सुपर प्रॉफिट होने लगेंगे, और जैसे ही सुपर प्रॉफिट होने लगे तो बाकी कॉम्पिटिटर्स देखेंगे अरे इस बिजनेस में तो मजा बहुत है, तो वो लोग कंपटीशन क्रिएट करने आ जाएंगे। तो कभी भी जो समझदार कंपनीज रहती है ना, वो एकदम से अपने प्रॉफिट मार्जिन एक्सपैंड करने का नहीं सोचती, क्योंकि जैसे ही आपने तेजी से एक्सपैंड करा ना प्रॉफिट मार्जिन, बिना मार्केट पर अपनी पकड़ मजबूत की आपने तेजी से प्रॉफिट मार्जिन एक्सपैंड किया, तो कॉम्पिटिटर्स आ जाएंगे और आपका बिजनेस छीन कर ले जाएंगे। हाँ, तो क्या आप एक्सपोनेंशियल रेट से ग्रो कर सकते हो by increasing your profit margin percentage? Is it possible? No. आप एक नॉर्मल प्रॉफिट मार्जिन कमाओ, उससे जो फंड्स आए उनको रिटेन करो, उन फंड्स पर फिर से रिटर्न कमाओ और ग्रो करो। दूसरा है सेल्स बाय एसेट्स, इसे हम बोलते हैं एसेट टर्नओवर रेशियो, है ना, इसको ही बोलते हैं ना asset turnover ratio. Yes, asset turnover ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Turnover divided by assets. Now the point is कि आपको अगर तेजी से ग्रो करना है मतलब आपको तेजी से अपने सेल्स को बढ़ाना है, लेकिन there is a concept of asset turnover ratio कि अगर आपको उतना टर्नओवर जनरेट करना है तो आपकी बैकअप में उतनी एसेट्स भी होनी। जैसे अगर आपको सेल्स तेजी से बढ़ाना है तो प्रोडक्शन बढ़ाना, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए you need assets, plant and machinery, working capital में पैसा लगाना पड़ेगा। यस, तो क्या आपको तेजी से ग्रो होना है तो तेजी से एसेट्स बढ़ानी पड़ेंगे? यस। अब तेजी से एसेट्स बढ़ाने के लिए चाहिए पैसा। अब पैसे के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। कौन से दो रास्ते हैं? एक हो गया इक्विटी और दूसरा क्या हो गया? डेट।
अगर आपको एसेट्स को तेजी से बढ़ाना है और आपने डेट वाला रास्ता चुन लिया तो, तो आप एसेट्स को तेजी से बढ़ा पाओगे। पूछो क्यों? क्योंकि हर बिजनेस क्या करता है, जो एसेट्स में पैसे लगाता है, सपोज डेढ़ रुपया वो एसेट में लगाता है, तो वो कहता है कि पचास पैसे में इक्विटी से लाऊँगा और एक रुपया मैं डेट से लाऊँगा। This is my debt equity ratio and this is optimum ratio. आपने ऑप्टिमल कैपिटल स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट पढ़ रखा है, राइट। अब आपको एसेट्स को डेढ़ रुपए से सीधे तीन रुपए करना है, डबल करना है। क्यों डबल करना है? क्योंकि आपको अपना सेल्स डबल करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इक्विटी से भी फिफ्टी पैसा और लेना पड़ेगा और वन रुपया आपको डेट से लेना पड़ेगा। लेकिन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती है कि जैसे ही हमने इक्विटी से पैसा लिया तो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी कम हो जाता है। पूछो क्यों? क्योंकि रिटर्न ऑन इक्विटी के फॉर्मूले का डिनोमिनेटर क्या होता है? Equity share holder fund. Equity share holder fund का बेस बढ़ेगा तो आपके आरओईज कम होंगे। तो आप अपना आरओई बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हो मालूम है? डेट से पैसा लो, तो इक्विटी शेयर होल्डर फंड का फंड का बेस वहीं रह जाएगा। आपका इक्विटी लेवरेज की वजह से, फाइनेंशियल लेवरेज की वजह से आपका इक्विटी ईपीएस तेजी से बढ़ेगा। समझ पा रहे हो मेरे ऐसे वर्ड्स? फाइनेंशियल लेवरेज की वजह से इक्विटी तो वही है, फाइनेंशियल लेवरेज की वजह से आपका ईपीएस तेजी से बढ़ेगा, राइट। और ईपीएस तेजी से बढ़ेगा, इक्विटी शेयर होल्डर फंड वही है, तो आपका आरओई तेजी से बढ़ेगा और आरओई तेजी से बढ़ेगा तो ग्रोथ रेट तेजी से बढ़ेगी, राइट। यानी आंसर क्या है? तेजी से बढ़ना है तो आंसर इक्विटी को बढ़ाना है, या तेजी से बढ़ना है तो आंसर है डेट को बढ़ाना है, डेट को बढ़ाना है। And here is the catch कि अगर आपने डेट को बहुत तेजी से बढ़ाया और कुछ भी ऐसा अनएंटिसिपेटेड चीज हो गई तो फिर आपका बिजनेस ही कोलैप्स हो जाएगा, क्योंकि डेट जो फाइनेंशियल लेवरेज अभी तक आपके फेवर में काम कर रहा था वो आपके अगेंस्ट काम करेगा। इसलिए ये फिलोसॉफी जो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट की फिलोसॉफी वो कहती है कि आप सबसे पहले अपनी सस्टेनेबल ग्रोथ रेट कैलकुलेट करो। क्या कैलकुलेट करो? Sustainable growth rate. और सिर्फ उसी ग्रोथ रेट को आप टारगेट करो, उससे थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ऊपर नीचे चलेगा, उस ग्रोथ रेट को बहुत ज्यादा आप एक्सीड करने की कोशिश मत करो। और वो ग्रोथ रेट कैसे निकलती? G is equal to R O E into R R. यानी जब इस साल बिजनेस की मीटिंग हो रही है कि नेक्स्ट ईयर हम कितनी ग्रोथ रेट टारगेट करें, तो 50% 100% के टारगेट नहीं, जो ये फॉर्मूला दे, क्योंकि ये फॉर्मूला सारी चीजों को बैलेंस करते हुए चल रहा है। अगर अब आपने किसी को टारगेट किया, जैसे फॉर एग्जांपल इसका एग्जांपल देखो, <coughs> सपोज आपका इक्विटी हंड्रेड रुपीज का और आपने उसने वन फिफ्टी पर वन फिफ्टी का एसेट लगाया, ठीक है, हंड्रेड रुपीज इक्विटी से लिए, फिफ्टी रुपीज आपने किससे ले लिए? डेट्स। ओके, ये वन फिफ्टी रुपीज के बेस पर आप इसका डबल टर्नओवर जनरेट कर लेते हो बिजनेस। मैंने कितने रुपए का टर्नओवर जनरेट कर लेते हो? तीन सौ रुपए का। इस तीन सौ रुपए के सेल्स पर आप तीस रुपए का मार्जिन कमा लेते हो, ठीक है। यानी आपका जो आरओई आएगा वो थर्टी परसेंट आएगा। पूछो कैसे, बताओ कैसे, कि थर्टी रुपीज का प्रॉफिट और डिवाइडेड बाय हंड्रेड का इक्विटी, थर्टी परसेंट आ गया आपका आरओई। ओके, आपकी कंपनी का कहना है कि रफली हम फिफ्टी परसेंट रखेंगे और फिफ्टी परसेंट हम बांटेंगे, तो रिटेंशन रेशियो कितना हो गया? फिफ्टी। अब ये फॉर्मूला क्या बोल रहा है कि you can grow at what rate? Fifteen percent rate. लेकिन मैनेजमेंट ने आपको बोल दिया फिफ्टीन नहीं बॉस, फोर्टी परसेंट पर ग्रो करना है। अब आप बताओ कैसे ग्रो करोगे फोर्टी परसेंट पर? तो आप बोलोगे एक काम करो, अपना आरओई बढ़ाओ। आरओई बढ़ाने के लिए ये तो फिफ्टी परसेंट है, आरओई थर्टी की जगह कितना कर दो, एटी परसेंट, ताकि eighty percent into point five होकर मेरी ग्रोथ रेट कितनी आ जाए, फोर्टी परसेंट। चलो अब आरओई बढ़ाने का मुझे तरीका बताओ, कैसे बढ़ा लोगे आप आरओई, जरा बताओ मुझे। नेट प्रॉफिट मार्जिन बढ़ा लो, लेकिन आपके बिजनेस ने कहा एकदम से नेट प्रॉफिट मार्जिन हम बढ़ा नहीं सकते, इधर बढ़ा है तो हो सकता है सेल्स कम हो जाए, कॉम्पिटिटर बिजनेस ले जाए, तो क्या नेट प्रॉफिट बढ़ाने वाला तरीका है अभी आपके पास? नहीं है। चलो अब एक काम करो, जो अपनी एसेट्स है उनका और बेहतर यूटिलाइजेशन करो और उन्हीं एसेट से ज्यादा टर्नओवर जनरेट करो। आपने कहा ठीक है थोड़ा बहुत ये कंट्रीब्यूट कर देगा, लेकिन फिर भी ऐसा थोड़ी ना है कि डेढ़ सौ की एसेट पे अभी तक थ्री हंड्रेड का टर्नओवर जनरेट कर रहे थे, थाउजेंड का थोड़ी ना हो पाएगा, ज्यादा से ज्यादा थ्री हंड्रेड को फोर हंड्रेड ले जाएंगे। तो क्या आपका टारगेट अभी अचीव हो पा रहा है क्या फोर्टी परसेंट ग्रोथ का और एटी परसेंट आरओई का? नहीं हो पा रहा है। ले देकर एक ही रास्ता बचा है, क्या रास्ता बचा है? एसेट्स को बढ़ाओ। एसेट्स को बढ़ाओ का मतलब है कि इसको तीन सौ कर दो तो ये ऑटोमेटिकली छह सौ हो जाएगा। बट इसको तीन सौ करने के लिए ऐसा मत करना कि ये तीन सौ में डेढ़ सौ यहां रखा या दो सौ यहां रखा, इसको सौ ही रहने दो, तो ऑटोमेटिकली ये मल्टीप्लायर जो आपका अभी तक वन पॉइंट फाइव टाइम्स था, मल्टीप्लायर कितना हो गया, थ्री टाइम्स हो गया, है ना। जैसे ये मल्टीप्लायर बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली आपका आरओई बढ़ जाएगा। मैं आपको समझा देता हूं कैसे। मुझे नेट प्रॉफिट मार्जिन बताइए कितना परसेंट है, टेन परसेंट। एसेट टर्नओवर रेशियो कितना है, टू टाइम्स। और मुझे पुराना वाला एसेट मल्टीप्लायर बताना, वो कितना है, वन पॉइंट फाइव टाइम्स है ना, सौ पे आपने डेढ़ सौ लगाया। हाँ, तो अब आप जरा इन तीनों को मल्टीप्लाई करो और देखो वो आपके आरओई से टैली हो जाएगा। आ रहे थर्टी परसेंट आ रहा है इन तीनों को मल्टीप्लाई करके, ten percent into two into one point five, yes. अभी आपके पास टेन परसेंट को बढ़ाने का ऑप्शन है नहीं, सपोज करो कि टू टाइम्स वाला भी ऑप्शन नहीं, तो ले देकर आरओई बढ़ाने का एक ही रास्ता क्या बचा, एसेट मल्टीप्लायर। एसेट मल्टीप्लायर बढ़ाने के लिए आपको इक्विटी कम रखना और एसेट्स ज्यादा रखनी, और उस वो गैप जैसी एसेट और इक्विटी का बढ़ेगा गैप, मतलब इक्विटी वहीं रह जाएगा और एसेट शूटअप कर जाएगा, मतलब कौन आ गया पिक्चर में, डेट। तो अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन के मैनेजमेंट ने सस्टेनेबल ग्रोथ रेट थी फिफ्टीन परसेंट की, लेकिन आपको टारगेट कितना दे दिया फोर्टी को, और उस टारगेट को अचीव करने के लिए एक ही रास्ता क्या बच रहा है, डेट फंडिंग कर लो, तो हो सकता है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन ही कोलैप्स हो जाए अगर आपका दाव सही नहीं बैठा तो। कई सारे ऐसे उदाहरण अपने देश में हैं जो कि अपनी जितना पैर फैला सकते थे, जितनी उनकी चादर थी उससे ज्यादा पैर फैला दिए और डेट के बर्डन में वो बिजनेसेस ही डूब गए। कभी आपने सहारा नाम सुना है, कभी आपने जेट एयरवेज नाम सुना है, कभी आपने रिलायंस, अनिल अंबानी जी का जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, रिलायंस पावर सुना है, सब पता है किस में मर गए? डेट में मर गए। क्योंकि डेट में, या फिर आपने वो सुजलॉन नाम सुना होगा, सुजलॉन का भी भयंकर डेट है। तो जब आप डेट, जब आप तेजी से ग्रो करना चाहते हो, तो मैंने फॉर्मूले से बता दिया कि तेजी से ग्रो कैसे कर सकते हो। नेट प्रॉफिट मार्जिन एकदम से एक्सपैंड नहीं होता है, एसेट की एफिशिएंसी, एसेट टर्नओवर रेशियो एक लेवल तक ही बढ़ाई जा सकती है, बाकी तो यार जो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करना है वो करना ही करना है। तो एक ही रास्ता बचता है, डेट फंडिंग करो। डेट फंडिंग जिसने ज्यादा कर ली वो गया। ठीक है, बोलो।
हाँ, इंटरकनेक्टिविटी कुछ हद तक होगी, बट मोर और लेस चीजें वही रहेंगी, राइट? ओके, तो अल्टीमेटली मैं क्या समझाना चाह रहा हूं कि एक सस्टेनेबल ग्रोथ रेट तक ही आपको एम करना चाहिए, टारगेट करना चाहिए। अगर आप एक्सपोनेंशियली ग्रो करना चाहोगे तो there is a risk कि आप बिजनेस से आउट हो जाओ। बस ये चीज दोस्तों वहां पर लिखी हुई है पूरे टेक्स्ट में, है ना। अब यहां पर दो चीजें और है जो कि मुझे आपको समझानी है। उसमें सबसे पहला क्वेश्चन ये है, what makes an organisation sustainable? आखिर कौन सी चीजें होती हैं जिसकी वजह से आपकी ऑर्गेनाइजेशन कैसी रहे, सस्टेनेबल रहे। टाटास बचपन से नाम सुनते आ रहे हो, रिलायंस बचपन से नाम सुनते आ रहे हो, ये सस्टेनेबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। Yes, so what makes an organisation sustainable? सबसे पहला तो उनके पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि वो चेंजिंग एनवायरनमेंट में भी अपने आप को चेंज कर ले। कई सारे ऐसे बिजनेस है जो चेंजिंग एनवायरनमेंट में अपने को नहीं ढाल पाते और बिजनेस से आउट हो जाते हैं। So what makes an organisation sustainable? आपके पास स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन होना चाहिए, आपके पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। ओके, साथ ही साथ जो आप काम कर रहे हो, जरूरी नहीं कि उसी काम से आपको हमेशा अगले 25 साल तक, 50 साल तक फायदा मिले। जैसे फॉर एग्जांपल टाइटन, टाइटन का एग्जांपल, टाइटन की वॉचेस आती है, टाइटन को हर कोई वॉचेस के नाम से ही जानता है, यस, लेकिन टाइटन वॉचेस में तो बहुत कम कमाता है। आपने देखा होगा अभी इतने सारे ब्रांड्स आ गए ना वॉचेस के कि हम बोलते हैं टाइटन के भी कौन घड़ी पहने, उसके वजह फॉरेन ब्रांड का पहन ले। फॉरेन ब्रांड कितनी सारी स्विस ब्रांड्स आ गई इन जोन, राइट। फिर इसी के साथ साथ स्मार्ट वॉचेस आ गई, स्मार्ट वॉचेस आ गई, राइट। तो क्या हो रहा है कि उनका जो टाइटन वाला, वो जो घड़ी वाला था ना, आज से 25 साल पहले अगर आप किसी को पूछते कि टाइटन क्या है तो वो क्या बोलता है, घड़ी का ब्रांड। लेकिन टाइटन एक वक्त पर बहुत माइनस में जाने पड़ा, लॉसेस होने लग गए। उन्होंने तब एक नया बिजनेस शुरू करा, ज्वेलरी का बिजनेस, तनिष्क शोरूम। और फिर उन्होंने ऐसा नाम क्रिएट करा कि अगर आपको इंडिया में डायमंड कहीं से खरीदना हो तो most trusted place is Tanishq. तो उन्होंने क्या करा, इस तरीके से अपने आप को अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई करी और उस अपॉर्चुनिटी को उन्होंने ग्रैब कर लिया। तो एक ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेनेबल बनाने के लिए आपको दो चीजें होनी चाहिए, आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, लेकिन एनवायरनमेंट चेंज होगा तो आपको उस एनवायरनमेंट के साथ साथ अपॉर्चुनिटीज, नई अपॉर्चुनिटीज आइडेंटिफाई करनी। जैसे अभी टाइटन ने क्या करा, स्मार्ट वॉचेस, उन्होंने कहा अभी ट्रेंड क्या चल रहा है, हाँ प्रवीण सर क्या पहन रहे, तो एक काम करो अपन टाइटन क्या करो, स्मार्ट वॉचेस भी निकाल दो, राइट, ओके, हाँ जी। तो what makes an organisation sustainable, बोलते जाना यार मुझे प्लीज। एक तो क्या है, आपका स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन होना चाहिए। दूसरा, एनवायरनमेंट बदलता जाता है, बिजनेस एनवायरनमेंट, आपने क्या करना पड़ेगा, आपको स्कैन करनी पड़ेगी और आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी क्या, अपॉर्चुनिटीज।
तीसरा दोस्तों एक और चीज है जो बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट है और वो होती है कि आपके आसपास के जो लोग होने चाहिए ना वो आपके विश्वास पात्र होने चाहिए। सपोज करो कि रिलायंस जियो में जो जियो के सारे ऑपरेशंस को देख रहे हैं, अगर उनको एयरटेल वाले अच्छा ऑफर दे और वो वहाँ चल जाए तो कितनी सारी चीजें टॉप की मैनेजरियल पीपल पर डिपेंड करते हैं और कितने सारे राज उनके पास आपके होते हैं। तो आपका जो स्टाफ होना चाहिए वो लॉयल और ट्रस्टेड होना चाहिए, राइट। तो उसके लिए you should be able to attract, manage and retain. Retain करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या? कॉम्पिटेंट स्टाफ, क्योंकि अल्टीमेटली कंपनी आप नहीं चला पाओगे, वो चलाएँगे तो वही लोग, राइट। साथ ही साथ आपके सिस्टम्स भी एक्यूरेट होने चाहिए। जैसे आपने देखा होगा बैंकिंग बिजनेस में कभी-कभी फ्रॉड हो जाता है, वो जो स्टाफ, वो जो एम्प्लॉय लोग रहते हैं वो लोगों के खातों से पैसा निकाल लेते हैं। तो अगर आपके ऐसे इंटरनल कंट्रोल्स वीक है तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा समय तक नहीं टिक पाएगी, राइट। तो you should have adequate administrative and financial infrastructure. Financial infrastructure क्यों चाहिए एडिक्वेट, मैं आपको रीजन बताऊँ क्या? क्योंकि आपने पढ़ा ही हुआ इकोनॉमिक्स, बिजनेसेस के अप्स एंड डाउन्स आते ही रहते हैं, आते हुए आए हैं और आते ही रहेंगे, लेकिन अगर आपको सर्वाइव करना है तो आपके पास सफिशिएंट फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, राइट। ओके, साथ ही साथ जितने भी आपके रिसोर्सेज हैं उनको आपको इफेक्टिवली यूटिलाइज करते आना चाहिए। रिसोर्सेज तो हैं लेकिन उसका इफेक्टिव यूटिलाइजेशन नहीं है तो फिर वो ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव नहीं कर पाएगी। साथ ही साथ एक और चीज पता है क्या, you should be able to get what, community support, यानी बॉयकॉट नाम की चीज नहीं होनी चाहिए कि इस कंपनी के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करो, क्योंकि जैसे ही बॉयकॉट की लहर चली या फिर आपकी कंपनी ने ऐसा कोई काम कर दिया जो कि कम्युनिटी के वेलबींग, सोसाइटी के वेलबींग के खिलाफ है, तो एकदम से आपकी ऑर्गेनाइजेशन कोलैप्स हो सकती है। नेस्ले का आपने सुना होगा एग्जांपल मैगी, कि मैगी के अंदर वो लिड पाया गया और एकदम से मैगी बैन कर दी गई और नेस्ले का शेयर एकदम से क्रैश कर गया। तो आपने हमेशा कम्युनिटी का सपोर्ट अवेलेबल होना चाहिए और कम्युनिटी का सपोर्ट अवेलेबल के लिए आपको एथिकल प्रैक्टिसेस रखनी पड़ेगी। Is that clear? चलिए दोस्तों, हो सकता है इस पर आपको 5 नंबर का क्वेश्चन आ जाए, बताएँगे what makes an organisation sustainable. Strategic direction, scan opportunities, identify opportunities in ever changing environment, have loyal staff, जो कि जिसको आप रिक्रूट करो, मैनेज करो, रिटेन करो, कॉम्पिटेंट स्टाफ। फिर इसके बाद effective utilization of resources, administrative and financial infrastructure adequate होना चाहिए, क्योंकि क्या रहता है बिजनेस में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। अब जो डाउन समय में अगर आपका फाइनेंशियल क्रंच आ गया तो आप बिजनेस से ही बाहर हो जाओगे, राइट। दोस्तों ये सारे हैं पॉइंट्स की किस तरीके से, और एक सबसे आखिरी आ रहा हूं, get community support, it is very important, क्योंकि कम्युनिटी ने आपको एक्सेप्ट नहीं किया तो आप फिर बिजनेस करोगे कैसे, क्योंकि आपको पैसा तो लोगों से ही कमाना है ना, तो आपके पास उनका सपोर्ट होना चाहिए, राइट। ओके, अब ध्यान देना दोस्तों, जो मैंने आपको सिखाया वो क्या सिखाया, what makes an organisation sustainable. अब दूसरी चीज मैं आपको सिखा रहा हूं, वो मैं सिखा रहा हूं मालूम है क्या, What makes an organisation financially sustainable, right? तो फाइनेंशियली सस्टेनेबल में आपके पास फाइनेंशियल का प्रॉपर बैकिंग होना चाहिए, आपके प्रॉपर डेट इक्विटी मिक्स होने चाहिए, एकदम से आपकी बैंक्रप्सी के रिस्क हाई नहीं हो जाने चाहिए, आपके पास फंड्स की अवेलेबिलिटी सफिशिएंट होनी चाहिए जितनी आपको रिक्वायरमेंट है, ये सारी चीजें आएंगी। व्हाट मेक्स एन ऑर्गेनाइजेशन कैसा फाइनेंशियली सस्टेनेबल, तो एग्जाम में ध्यान देना हो, जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं चार मार्क का पांच मार्क का, उसमें क्या पूछ रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन सस्टेनेबल पूछ रहे हैं या फिर ऑर्गेनाइजेशन फाइनेंशियली सस्टेनेबल पूछ रहे हैं। चलिए दोस्तों, so what makes an organisation financially sustainable, कोई बता सकता है क्या? Have more than one source of income. आप अभी अपनी लाइफ के लिए भी यही सोचते हो ना कि यार मेरा जॉब तो चल रहा है, मेरा पैकेज तो चल रहा है, लेकिन किसी भी सिंगल बिजनेस पर अगर मैं डिपेंड हो गया और कल को उस बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो क्या? रिलायंस जियो क्यों सर्वाइव कर पा रहा है आपको मालूम है क्या? They have got multiple businesses, they have got multiple source of income. अगर रिलायंस जियो नहीं होता तो फिर ये जब कोविड का लॉकडाउन लगे थे तो एकदम से ऑयल एंड गैस वाला बिजनेस तो बर्बाद ही हो गया था, क्योंकि एकदम गाड़ियां ही रुक गई तो फिर पेट्रोल कहां से आएगा और सारा लॉजिस्टिक्स सब बंद हो गया था। और उस वक्त आपको ध्यान होगा क्रूड ऑयल के प्राइसेस भी बहुत ज्यादा क्रैश कर गए थे, क्योंकि डिमांड ही नहीं बची तो वो करेंगे क्या, राइट? तो ऐसे केस में if you are dependent on a single business then you are at a risk. तो to be financially sustainable you should have more than one source of income. Is that ये एक पर्सन के लिए भी ट्रू है और ये एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी ट्रू है। रिलायंस जियो क्यों कंपीट कर पाता है एयरटेल से और वोडाफोन आइडिया से? क्योंकि उनको मालूम है कि इस बिजनेस में हमने नुकसान भी खा लिया तो दूसरा है, राइट? अच्छा, वैसे एयरटेल भी सर्वाइव कर पाता है क्यों? क्योंकि उसका इंडिया में भी ऑपरेशन है, उसका इंटरनेशनल ऑपरेशन है, जहां तक अभी रिलायंस जियो नहीं पहुंचा, तो उसको मालूम है कोई बात नहीं, इधर का नुकसान मैं उधर से भरपाई कर। लेकिन वोडाफोन आइडिया में प्रॉब्लम है। वोडाफोन आइडिया मतलब वोडाफोन आइडिया जो कंपनी वो बाहर है नहीं, दूसरी चीज उनका सिर्फ मोबाइल का बिजनेस है, ब्रॉडबैंड का है ही नहीं, तो वो सिंगल सोर्स ऑफ इनकम पर डिपेंडेंट, राइट? ओके, और एक्चुअली जो मैंने अभी आपको समझा है वो है सिंगल सोर्स ऑफ इनकम की बजाय आपने क्या होना चाहिए, more than one source of income होना चाहिए, तो आप फाइनेंशियली सर्वाइव कर पाओगे। दूसरी एक और चीज खास बात देखना, दूसरा पॉइंट आपको लगेगा तो वही क्या दिखाऊं वैसे, have more than one way of generating income. Income generate करने का एक तरीका, एक से ज्यादा तरीके, एक से ज्यादा तरीके। Take example of Apple. Apple जब आपको डिवाइस सेल करता है, जैसे आपने एप्पल का आईफोन लिया या आपने एप्पल का आईपैड लिया, तो सिर्फ उसकी कहानी आईपैड सेल करते से खत्म नहीं हो जाती, फिर वो आपको तरह तरह के सब्सक्रिप्शंस देता है कि इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करा या इसका ये सब्सक्रिप्शन चार्जेस है, राइट? आप एप्पल के अंदर बहुत ज्यादा वो नहीं कर सकते हो कि थर्ड पार्टी आपने पायरेटेड सॉफ्टवेयर डाल दिया, नहीं, आपको परचेज करना पड़ेगा। जैसे मैं जब आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देता हूं ना, तो पीपीटी फ्री नहीं है एप्पल पर, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का है पीपीटी, वो विंडोज पर तो फ्री है लेकिन एप्पल पर वो फ्री नहीं, तो उसका ना मुझे 600 का सब्सक्रिप्शन पर मंथ लेना पड़ता है। So they have more than one way of generating income. Similarly Reliance Jio जब आपको मंथली रिचार्ज करता है तो सिर्फ वो उसके लिए सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, उसके पास, अ, अ, सब्सक्रिप्शन आपको सेल कर सकता है मंथली, वो ट्यून्स का पैसा आपसे रेज कर सकता है, एडवर्टीजमेंट आपको फ्लैश कर सकता है। So there should be more than one way of generating income, एक से ज्यादा तरीका होना चाहिए। हाँ, तो फर्स्ट और सेकंड पॉइंट में डिफरेंस समझे, अलग-अलग सोर्सेज ऑफ इनकम होनी चाहिए और एक ही बिजनेस में भी एक से ज्यादा तरीके होने चाहिए, ठीक है, ओके। साथ ही साथ फाइनेंशियल प्लानिंग एक बार करके बैठ जाओगे या फिर ये एक रेगुलर एक्सरसाइज है? रेगुलर एक्सरसाइज है, क्योंकि एनवायरनमेंट इतना डायनामिक है कि वो बदलता चला जाता है, तो आपको बार-बार फाइनेंशियल प्लानिंग करनी पड़ती है, राइट। इसी के साथ साथ you must have what adequate financial systems in place, ताकि कोई आपको रेवेन्यू लीकेज ना कर जाए एंड सो ऑन। <coughs> अरे ये क्या लिख दिया, फाइनेंशियली सस्टेनेबल होने के लिए क्या होना चाहिए? हम्म, गुड पब्लिक इमेज। ये तो हर ऑर्गेनाइजेशन ध्यान रखती है, राइट। जैसे ही कोविड के लॉकडाउन हुए थे तो रिलायंस अंबानी जी ने आकर कहा कि अब ऑक्सीजन की कमी मुंबई में नहीं होगी, जितनी मुंबई को ऑक्सीजन चाहिए वो हमारे प्लांट से आएगी, right. So it creates a good public image. तो अब क्या होता है कि जब भी आप उनके प्रोडक्ट्स खरीदते हो तो आप पॉजिटिव चीजें उसके साथ अटैच करते हो, टाटास के प्रोडक्ट के साथ आप पॉजिटिव चीजें अटैच करते हो, राइट। लेकिन अगर आपने कोई ऐसा आप, अ, अ, अगर कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी नेगेटिव पब्लिक इमेज क्रिएट हो गई तो फिर आप उसका प्रोडक्ट भी कंज्यूम नहीं करना पसंद करोगे कि यार ये तो नेगेटिव पब्लिक इमेज है, राइट। तो ऐसे केसेस में आपकी ऑर्गेनाइजेशन फिर फाइनेंशियली सस्टेनेबल नहीं होगी। तो आपका नाम होना चाहिए, ब्रांड नेम गुड बुक्स में लिखा हुआ होना चाहिए, राइट। फिर इसके बाद गुड पब्लिक इमेज के लिए क्या होना चाहिए? You should be clear about your values. Values का मतलब पता है क्या होता है? अगर है ना, बिजनेस सही ढंग से करना चाहिए, एक रीजनेबल प्रॉफिट लेना चाहिए। अगर आपने कोविड के लॉकडाउन्स में नाजायज फायदा उठा लिया लोगों की मजबूरी का और आपने एकदम से टेलीकॉम के रेट शूटअप कर दिए कि अब ये जाएँगे कहाँ, इनको तो घर में ही बैठना है और सारा वर्क फ्रॉम होम कैसे चल रहा है, डेटा पर चल रहा है, डेटा पर चल रहा है, तो एक काम करो तीन सौ रुपए का डेटा एक हजार रुपए भी कर दो तो इनको तो लेना ही पड़ेगा क्योंकि सारी चीजें वैसी चल रही। तो अगर कंपनीज ऐसा करती तो क्या ऐसी कंपनीज आपको फिर आपकी नजरों में टिकती या गिर जाती? गिर जाती यार ये तो इन्होंने हमें एक तरीके से मजबूरी का फायदा उठाया और लूट लिया, राइट। तो ऐसे केसेस में अब आप ऑल्टरनेटिव्स को सर्च करने लगते हो, right. So you should have good public image and you should be clear about your values, ठीक है। और इसके बाद क्या होनी चाहिए? फाइनेंशियल ऑटोनॉमी होनी चाहिए का मतलब है कि आपकी फाइनेंशियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। Is that clear? चलिए दोस्तों, मुझे फटाफट आपके पास दस सेकंड का समय इनको देखने के लिए और मुझे बताने के लिए, बस यही चीज मुझे समझानी थी और इतने में तो चैप्टर ही खत्म हो गया। हम्म, हाँ जी, देख लिया आपने, ओके। तो आप मुझे बताइए दोस्तों कि आखिर ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेनेबल, मैं क्वेश्चन ही बदल दिया, what makes an organisation sustainable?
स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। इसके पिछले वाला पूछ रहा हूं मैं। इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए, स्टाफ का रिटेन, मैनेज, है ना, कॉम्पिटेंट स्टाफ होना चाहिए।
Look for opportunities.
Look for continuously, you should look for opportunities, scan and identify the opportunities. What makes an organization sustainable? अभी ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेन कैसे करें? आपके पास एडिक्वेट एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए ताकि अप्स एंड डाउन्स को आप मैनेज कर पाओ, और आपका हाँ कम्युनिटी का सपोर्ट होना चाहिए तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव करेगी। चलो ओके, अब इसके बाद what makes an organization financially sustainable? Have more than one source of income, have more than one way of generating income, revenues. वो पब्लिक इमेज वाला, गुड पब्लिक इमेज, और you should be clear about your values. Financial autonomy होनी चाहिए, पांच पॉइंट बोल दिया आपने। हाँ, आपका adequate financial control system in place होना चाहिए। Is that clear? चलिए दोस्तों, इसी के साथ ही हमने यहाँ पर financial policy and corporate strategy chapter को फिनिश किया। आ, बस यही सारी चीजें थी इसके अंदर, हाईली थ्योरेटिकल चैप्टर था। ओके।